आज हम बनाएंगे नए तरीके से palak ki sabji. ये टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है और बनाना भी आसान है। Samya's Cooking Diary में आप लोगों का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। उसके लिए मैंने यहाँ पे पालक लिया है 200 ग्राम, उसका डंठल हटा के अच्छे से धो लिया है। एक बंडल मैंने लिया है, 200 ग्राम का होता है, 2 से 250 ग्राम का। उसके बाद मैंने मिक्सी के जार में डाल के 5 से 6 लहसुन, अदरक हाफ टेबल स्पून और यहाँ पे हरी मिर्ची 2 से 3 और थोड़ा सा पानी डालेंगे, हाफ कप के करीब, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। उसके बाद हमें इसे अच्छे से पेस्ट बनाना है। इस तरह से मैंने पेस्ट बना लिया है, आप देख सकते हैं। एक बड़ा बर्तन लिया है, उसमें 1 कप बेसन लेंगे। उसके बाद यहाँ पे पानी, एक साथ हमें पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करते हुए डालना है और मिक्स करना है, ताकि एक साथ पानी डालने से ये प्रॉब्लम होगा कि गुठलियाँ पड़ जाएगी, इसलिए हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है। और यहाँ पे मैंने 1 कप बेसन लिया है तो आधा कप पानी लगा है टोटल। अब यहाँ पे मैं हल्दी पाउडर डालूंगी 1/4 tablespoon, red chilli powder half tablespoon और धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून, गरम मसाला हाफ टेबल स्पून और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे बारीक कटा हुआ टमाटर डाल रही हूँ एक, और प्याज एक बारीक कटा हुआ। उसके बाद सारी चीज़ें डालने के बाद हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से मैंने मिक्स कर लिया है और जो मैंने पालक पीसा था उसको इसके अंदर डाल देंगे। डालने के बाद इसको हमें मिक्स करना है और यहाँ पे थोड़ी पानी की ज़रूरत लग रही है तो मैंने मिक्सी में थोड़ा सा पानी डाल दिया है। उसके बाद इसके अंदर डाल दिया है। उसके बाद फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ पे मैंने हींग भा-, डालना भूल गई थी तो मैं 2 पिंच हींग डाल रही हूँ। उसके बाद एक कढ़ाई लेंगे, 1 टेबल स्पून तेल डालेंगे, जो खाते हैं आप तेल वो। उसके बाद चारों तरफ में फैला लेना है। फैलाने के बाद यहाँ पे जो मैंने, अ, बेसन और पालक वाला घोल है इसको डाल देंगे और गैस का फ्लेम ध्यान रखें मीडियम रखेंगे और मीडियम रखने के बाद उसे कंटिन्यू चलाएंगे ताकि अच्छे से ये पक जाए। देखिए बहुत अच्छे से पक गया है, कलर भी बहुत खूबसूरत आया है और थोड़ा गीला रहेगा तभी हमें गैस को बंद कर देना है। देखिए मैंने यहाँ गैस बंद कर दिया और 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। जब ठंडा हो जाएगा इस तरह से तो फिर से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद हाथों में तेल लगाना है। उसके बाद हमें एक बोल का शेप देना है इस तरह से। देखिए बहुत अच्छे से बन गया है, सारा मैंने बना लिया है। उसके बाद एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें 5 से 6 लहसुन, अदरक और यहाँ पे हरी मिर्ची एक और टमाटर 2। उसके बाद अच्छे से हमें पीस लेना है। देखिए इस तरह से मैंने पीस लिया। एक कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर 2 टेबल स्पून खाने वाला तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हाफ टेबल स्पून जीरा, हींग 1/4 टेबल स्पून और यहाँ पे डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, इससे बहुत अच्छा कलर आता है, हाफ टेबल स्पून। उसके बाद जो टमाटर का पेस्ट है उसको इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से इसे पका लेंगे।
देखिए पक गया है तो अब यहाँ पे मैं दही डाल रही हूँ। दही डालते समय गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है। गैस का फ्लेम इसलिए लो रखना ज़रूरी है ताकि जो हमारा दही है फटे नहीं और जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो गैस का फ्लेम मीडियम करके मसालों को अच्छे से पकाएंगे। जब ऑयल सेपरेट हो जाएगा, जब दही में से ऑयल छोड़ देगा यानी घी छोड़ देगा तो इसके अंदर मसाला डालेंगे। वन फोर टेबल स्पून हल्दी powder, red chilli powder half table spoon और यहाँ पे डालूंगी धनिया पाउडर एक टेबल स्पून। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद फिर से हमें मसालों को अच्छे से पकाना है। देखिए अच्छे से पक गया है, तेल भी सेपरेट हो गया है तो इसमें नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल सकते हैं। नमक डालने के बाद फिर से मैंने मसालों को पकाया। उसके बाद यहाँ पे मैं डेढ़ कप पानी डाल रही हूँ। आप अपना ग्रेवी जितना रखना पसंद करेंगे डाल सकते हैं। तो मैं बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप पानी डाल दिया है। डालने के बाद इसे एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर ढक देंगे। एक मिनट बाद देखिए मसाले अच्छे से पक गए हैं। तो अब यहाँ पे मैं गैस को बंद करके सारे इसके अंदर डाल दिए हैं। डालने के बाद मिक्स करके फिर से हमें ढक देना है और थोड़ी देर ढकने के बाद ताकि मसाले अच्छे से सोख जाए। उसके बाद हरा धनिया डालेंगे। इसको आप रोटी, पराठा, चावल जिसके साथ खाना चाहते हैं खा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।